भारत सरकार रेल मंत्रालय, रेलवे भर्ती बोर्ड केंद्रीयकृत परीक्षा, railway recruitment board centralised exams, आदर्श हल प्रश्न पत्र एक। प्रश्न एक, भारत में पुर्तगालियों का पहला गवर्नर था। विकल्प है A de Almeida, B Vasco da Gama, C Bartolomeu Dias, D Albuquerque. उत्तर है ए डी अल्मीडा। प्रश्न दो, विलियम बेंटिंक द्वारा निम्न में से किस सुधारक उपाय को लागू नहीं किया गया था? विकल्प है ए ठगों का दमन, बी सती प्रथा का अंत, सी धर्म के परिवर्तन के कारण असमर्थताओं को दूर करना, डी दासता का अंत। उत्तर है डी दासता का अंत। प्रश्न तीन, अमेरिका के स्वतंत्रता युद्ध के दौरान ब्रिटेन के विरुद्ध लड़ने के लिए थॉमस पेन के किस काम ने उपनिवेशी लोगों को प्रेरित किया था? विकल्प है ए सामाजिक संविदा, बी तीसरी संपदा कौन सी है, सी सामान्य बुद्धि, डी विधि का सार तत्व। उत्तर है सी सामान्य बुद्धि। प्रश्न चार, फासिज्म विश्वास करता है ए प्रबल अनेक दलों की प्रणाली में, बी एक दल की प्रणाली में, सी दो दलों की प्रणाली में, डी विखंडित अनेक दलों की प्रणाली में। उत्तर है बी एक दल की प्रणाली में। प्रश्न पांच, इनमें से कौन सा आयोग संवैधानिक निकाय नहीं है? विकल्प है ए संघ लोक सेवा आयोग, बी कर्मचारी चयन आयोग, सी चुनाव आयोग, डी वित्त आयोग। उत्तर है डी वित्त आयोग। प्रश्न छह, गृहस्थियों द्वारा खरीदी गई उपभोक्ता वस्तुओं तथा सेवाओं की औसत की कीमत को मापने वाला सूचकांक है। विकल्प है ए थोक मूल्य सूचकांक, बी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, सी मानव विकास सूचकांक, डी जीवन निर्वाह की लागत का सूचकांक। उत्तर है बी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। प्रश्न सात, अल्पाधिकार में होते हैं ए कुछ विक्रेता, बी दो विक्रेता, सी तीन विक्रेता या डी एक विक्रेता। उत्तर है ए कुछ विक्रेता। प्रश्न आठ, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन किया जाता है। विकल्प है ए उत्पाद और आय विधियों द्वारा, बी उत्पाद विधि द्वारा, सी आय विधि द्वारा, डी व्यय विधि द्वारा। उत्तर है ए उत्पाद और आय विधियों द्वारा। प्रश्न नौ, किसी उत्पादक फर्म के लिए अल्पकाल में नियत लागत होगी। ए सदा अस्थिर, बी सदा गिरती हुई, सी सदा स्थिर और नियत, डी सदा बढ़ती हुई। उत्तर है सी सदा स्थिर और नियत।
प्रश्न दस, मशीन टूल एक उदाहरण है वस्तुओं का। ए मध्यवर्ती, बी उपभोक्ता, सी पूंजीगत या डी निशुल्क। उत्तर है सी पूंजीगत। प्रश्न ग्यारह, गंधार कला मिश्रण थी। विकल्प है ए मूर्ति कलाओं की भारतीय और फारसी शैलियों का, बी मूर्ति कलाओं की भारतीय और चीनी शैलियों का, सी मूर्ति कलाओं की भारतीय और यूनानी शैलियों का, या डी इनमें से कोई नहीं। उत्तर है ए मूर्ति कलाओं की भारतीय और फारसी शैलियों का। प्रश्न बारह, मोहम्मद गवान के राज्य में एक प्रसिद्ध वजीर और वकील था। विकल्प है A Mysore, B Bahmani, C Gujarat या डी कश्मीर। उत्तर है बी बाहमनी। मोहम्मद गवान बाहमनी के राज्य में एक प्रसिद्ध वजीर और वकील था। प्रश्न तेरह, डंकन मार्ग अलग करता है। विकल्प है ए लिटिल अंडमान और कार निकोबार द्वीप को, बी उत्तर और मध्य अंडमान को, सी मध्य और दक्षिण अंडमान को, डी दक्षिण अंडमान और लिटिल अंडमान को। उत्तर है डी दक्षिण अंडमान और लिटिल अंडमान को। प्रश्न चौदह, जैविकी में जल में विलेय पदार्थों को कहा जाता है। विकल्प है ए द्रव गतिकीय, बी जल विरागी, सी जल रागी, डी द्रव बल गतिकीय। उत्तर है सी जल रागी। प्रश्न पंद्रह, अमीबा अपना आहार किस प्रक्रिया से ग्रहण करता है? विकल्प है ए एक्सोसाइटोसिस और endocytosis, B exocytosis, C endocytosis या डी जीव द्रव्य कुंचन। उत्तर है सी एंडोसाइटोसिस। प्रश्न सोलह, मादा एनोफिलीज मच्छर किस रोग का वाहक है? विकल्प है A malaria, B filaria, C dengue ज्वर, डी पीत ज्वर। उत्तर है ए मलेरिया। प्रश्न सत्रह, एक सुरा यानी शार्क के साथ संलग्न एक चूषक मत्स्य में दिखाई देने वाला प्राणी साहचर्य है। विकल्प है ए निष्प्रभाविता, बी सहोपकारिता, सी सहभोजिता या डी परजीविता। उत्तर है ए निष्प्रभाविता। प्रश्न अठारह, इनमें से कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है? विकल्प है A Azotobacter, B Xanthomonas, C Pseudomonas या डी राइजोबियम। उत्तर है डी राइजोबियम। प्रश्न उन्नीस, परामर्शदायी अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय किसी विधि के प्रश्न या जनता के लिए विशेष महत्व के तथ्य पर परामर्श देता है जो उसे भेजा जाए। ए किसी भी उच्च न्यायालय द्वारा, बी प्रधानमंत्री द्वारा, सी राष्ट्रपति द्वारा या डी संघीय विधि मंत्री द्वारा। उत्तर है सी राष्ट्रपति द्वारा।
पृष्ठ अट्ठानवे, प्रश्न 20 धन विधेयक पारित करने के लिए राज्यसभा को कितना समय दिया जाता है? विकल्प है ए पंद्रह दिन, बी बारह दिन, सी तेरह दिन या डी चौदह दिन। उत्तर है डी चौदह दिन। प्रश्न 21 राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल में होते हैं। विकल्प है ए, संसद के दोनों सदनों और विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। बी, संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य। सी, संसद के दोनों सदनों के सभी निर्वाचित सदस्य। डी, संसद के सभी सदस्य और विधानसभाओं तथा परिषदों के सभी सदस्य। उत्तर है ए, संसद के दोनों सदनों और विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। प्रश्न 22 कौन सी वृक्ष जाति पर्णपाती वनस्पति से संबंधित नहीं है? विकल्प है ए देवदार, बी सागौन, सी साल, डी चंदन काष्ठ। उत्तर है ए देवदार। प्रश्न तेईस, तटीय मैदानों और उत्तर भारत के मैदानों में उत्कृष्ट मृदा है। विकल्प है ए रुक्ष, बी काली, सी लाल, डी जलोढ़। उत्तर है डी जलोढ़। प्रश्न चौबीस, प्रचुर मात्रा में भूमिगत जल वाली और जल का खुला प्रवाह होने देने वाली चट्टानें कहलाती हैं। ए पारगम्य, बी मितल जलभृत, सी जलभर, डी सरंध्र। उत्तर है ए पारगम्य। प्रश्न 25 निम्न में से कौन सा घास स्थल नहीं है? विकल्प है A veld, B selvas, C steppes, D downs. उत्तर है बी सेलवास। प्रश्न 26 प्रचालन तंत्र होता है। विकल्प है ए परिकलन मृदु सामग्री, बी अनुप्रयोग मृदु सामग्री, सी तंत्र मृदु सामग्री, डी उपयोगिता मृदु सामग्री। उत्तर है बी अनुप्रयोग मृदु सामग्री। प्रश्न 27 डॉस में डीआईआर समादेश का प्रयोग किया जाता है। ए फ़ाइल की विषय वस्तु प्रदर्शित करने के लिए, बी फाइलों के निष्कासन के लिए, सी फाइलों तथा उपनिदेशिकाओं की सूची प्रदर्शित करने के लिए, डी फाइलों की प्रतिलिपि के लिए। उत्तर है सी फाइलों तथा उपनिदेशिकाओं की सूची प्रदर्शित करने के लिए। प्रश्न 28 काम की वो मात्रा है जो तंत्र प्रति एकक समय में कर सकता है। विकल्प है ए प्रतिवर्तन, बी निर्गम, सी अंतरण दर या डी संवेश प्रवाह। उत्तर है सी अंतरण दर। अंतरण दर काम की वो मात्रा है जो तंत्र प्रति एकक समय में कर सकता है। प्रश्न 29 सहसंयोजक अणु का एक उदाहरण है। विकल्प है A lead chloride, B carbon tetrachloride, C potassium chloride या डी सोडियम क्लोराइड। उत्तर है बी कार्बन टेट्राक्लोराइड। प्रश्न 30 सभी अम्लों का साझा तत्व है। विकल्प है A sulphur, B oxygen, C hydrogen, D nitrogen. उत्तर है सी हाइड्रोजन।
प्रश्न 31 टिकिया या कैप्सूल वाली दवाई की शीशियों में सिलिका जेल का एक छोटा पाउच रखा जाता है। विकल्प है ए, शीशी को गर्म रखने के लिए, बी, बैक्टीरिया को मारने के लिए, सी, नमी को सोखने के लिए, डी, गैसों का अवशोषण करने के लिए। उत्तर है सी, नमी को सोखने के लिए। प्रश्न 32 एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है। विकल्प है ए, उभयधर्मी अम्ल, बी, अम्ल ऑक्साइड, सी, क्षारीय ऑक्साइड, डी, उदासीन ऑक्साइड। उत्तर है ए, उभयधर्मी अम्ल। प्रश्न 33 निम्न में से कौन सा सबसे अधिक स्थित पारितंत्र पारिस्थितिक तंत्र है? विकल्प है ए वन, बी रेगिस्तान, सी पर्वत या डी महासागर। उत्तर है डी महासागर। प्रश्न चौंतीस, सूची एक में दी गई फ़सलों का सही मिलान सूची दो में दिए गए उन्हें प्रभावित करने वाले रोगों के साथ कीजिए। सूची एक, फ़सलें ए धान, बी गेहूँ, सी सरसों, डी गन्ना यानी ईख। सूची दो, रोग एक मृदुरोमिल आंसिता, दो प्रध्वंस, तीन लाल विगलन, चार किट। इसका सही उत्तर है ए धान लाल विगलन, बी गेहूँ मृदुरोमिल आंसिता, सी सरसों प्रध्वंस, डी गन्ना किट। प्रश्न 35 हरे पत्तों वाला पौधा लाल प्रकाश में देखने पर कैसा दिखाई देगा? विकल्प है ए बैंगनी, बी काला, सी हरा, डी लाल। उत्तर है बी काला। प्रश्न 36 स्थिर गति के साथ वृत्ताकार पथ में चल रही वस्तु का होता है। ए त्रिज्यतः बाहर की ओर त्वरण, बी एक समान मंदन, सी एक समान त्वरण, डी चर त्वरण। उत्तर है ए त्रिज्यतः बाहर की ओर त्वरण। प्रश्न सैंतीस, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है। ए सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक के साथ। बी विरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर। सी सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर। डी विरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक के साथ। उत्तर है डी विरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक के साथ। प्रश्न अड़तीस, एमसीबी जो लघु पथन के मामले में विद्युत की पूर्ति को काट देता है, काम करता है। ए धारा के विद्युत लेपन प्रभाव पर, बी धारा के रासायनिक प्रभाव पर, सी धारा के तापन प्रभाव पर या डी धारा के चुंबकीय प्रभाव पर। उत्तर है सी धारा के तापन प्रभाव पर।
प्रश्न उनचालीस, दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा कौन सी है? विकल्प है A rand, B real, C riyal या डी दिरहम। उत्तर है ए रैंड। प्रश्न चालीस, कवियों के नामों और उनके द्वारा रामायण लिखने की भाषा की दो सूचियों का मिलान कीजिए। सूची एक, कवि A Kamban, B Krittivas, C Madhav Kandali, D Tulsidas. सूची दो, रामायण लिखने की भाषा, एक बंगाली, दो हिंदी, तीन तमिल, चार असमी। उत्तर है Kamban Tamil, B Krittivas Bengali, C Madhav Kandali Asami, D Tulsidas Hindi. पृष्ठ निन्यानवे। प्रश्न इकतालीस, इनमें से कौन सा देश पेट्रोलियम निर्यातक देशों की संस्था का सदस्य नहीं है? विकल्प है A Libya, B Algeria, C Brazil, D Ecuador. उत्तर है सी ब्राजील। प्रश्न बयालीस, इनमें से किस देश में विश्व का सबसे बड़ा एयर प्योरीफायर लगाया गया है? विकल्प है ए चीन, B Australia, C Brazil, D USA. उत्तर है ए चीन। प्रश्न तैतालीस, श्याम बेनेगल द्वारा निर्देशित निम्न फिल्मों में से किस फिल्म की कहानी उन्होंने और डॉक्टर वर्गीस कुरियन ने मिलकर लिखी थी? विकल्प है A Zubeidaa, B Ankur, C Mandi या डी मंथन। उत्तर है डी मंथन। प्रश्न चवालीस, इनमें से कौन सा जैव निम्नीकरणीय प्रदूषक है? विकल्प है ए भारी वस्तुएं, बी रंजक बहिस्राव, सी विरंजक बहिस्राव या डी वाहित मल। उत्तर है सी विरंजक बहिस्राव। प्रश्न 45, वायुमंडल में प्रदूषकों की सांद्रता को प्रायः व्यक्त किया जाता है। ए अंश प्रति ट्रिलियन में, बी अंश प्रति मिलियन में, सी अंश प्रति बिलियन में या डी किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर में। उत्तर है बी अंश प्रति मिलियन में। प्रश्न 46, वो देश कौन सा है जहां विश्व की सबसे बड़ी जलमग्न गुफा प्रणाली की खोज की गई? विकल्प है A Hungary, B Italy, C Mexico, D Canada. उत्तर है सी मैक्सिको। प्रश्न सैंतालीस, भारत के प्रधान न्यायाधीश कौन हैं? विकल्प है ए न्यायमूर्ति टी एस ठाकुर, बी न्यायमूर्ति जगदीश सिंह खेहर, सी न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा या डी न्यायमूर्ति एच एल दत्तू। उत्तर है सी न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा। प्रश्न 48, इनमें से कौन सा दिन किसी विख्यात भारतीय के जन्म दिवस का समकालिक नहीं है? विकल्प है ए गांधी जयंती, बी राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, सी शिक्षक दिवस, डी बाल दिवस। उत्तर है बी राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। प्रश्न उनचास, निम्न में से कौन सा उपन्यास चार्ल्स डिकेंस ने नहीं लिखा था? A Pickwick Papers, B Hard Times, C Pride and Prejudice, D Oliver Twist. उत्तर है सी प्राइड एंड प्रेजुडिस। प्रश्न पचास, भारत का एकमात्र विमान वाहक पोत कौन सा है? विकल्प है A INS Vikramaditya, B INS Arihant, C INS Kalvari या डी आईएनएस विराट। उत्तर है ए आईएनएस विक्रमादित्य। निर्देश प्रश्न इक्यावन से सत्तावन के लिए दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द, अक्षरों व संख्या को चुनिए। Question 51 FLRX is to DJPV, EKQW is to question mark. Options are A WQKE, B BHMT, C CIOU, D AGMS. Answer is C CIOU. जैसे ई के बाद F, K के बाद L, Q के बाद R, V के बाद X, इसी प्रकार C के बाद D, I के बाद J, O के बाद P, U के बाद V। प्रश्न बावन, four is to seventeen, seven is to question mark. Options are A fifty one, B forty eight, C forty nine, D fifty. Answer is D fifty. Four square plus one gives seventeen. इसी प्रकार seven square plus one is equal to fifty. प्रश्न तिरपन, forty five is to nine, ninety four is to question mark. Options are A ten, B seventeen, C fourteen, D thirteen. Answer is D thirteen. Four plus five is equal to nine. इसी प्रकार nine plus four is equal to thirteen. प्रश्न चौवन, भेंगापन दृष्टि हकलाहट डैश। विकल्प हैं ए जीभ, बी मुंह, सी श्रवण या डी वाणी। उत्तर है डी वाणी। भेंगापन दृष्टि हकलाहट वाणी। प्रश्न पचपन, racket tennis question mark. Options are A बल्ला क्रिकेट, बी गेंद फुटबॉल, सी दस्ताना क्रिकेट, डी बिसात शतरंज। उत्तर है ए बल्ला क्रिकेट। प्रश्न छप्पन, हाथ दस्ताना सिर डैश। विकल्प है ए हेयरपिन, बी बाल, सी टोपी या डी गला। उत्तर है सी टोपी। हाथ दस्ताना सिर टोपी। प्रश्न सत्तावन, T C E J B O is to O B J E C T.
T C E J O R P question mark. Options are A R O J O E C T, B R O P J E C T, C J C C T R O P और D P R O J E C T project. उत्तर है D project P R O J E C T. निर्देश प्रश्न अट्ठावन से इकसठ के लिए दिए गए विकल्पों में से विषम शब्दों, अक्षरों व संख्या युग्म को ज्ञात कीजिए। प्रश्न अट्ठावन, ए मूली, बी गाजर, सी आलू, डी चुकंदर। उत्तर है सी आलू। प्रश्न उनसठ, A USPM, B UROL, C QNKH, D YVSP. उत्तर है ए यूएसपीएम। व्याख्या, अन्य सभी में अक्षर तीन चरण सरकते हैं। प्रश्न साठ, A one twenty ninety, B hundred six thirty six, C seventy six forty six, D eighty six fifty six. Answer is B hundred six thirty six. अन्य सभी में दो संख्याओं के बीच अंतर तीस है। प्रश्न इकसठ, ए राजा रानी, बी राजकुमार राजकुमारी, सी मोहिनी नरपिशाच, डी नायक नायिका। उत्तर है सी मोहिनी नरपिशाच। प्रश्न बासठ, निम्न विकल्पों में से कौन सा विकल्प दिए हुए शब्दों का सार्थक क्रम दर्शाता है? एक जोतना, दो निराई, तीन बुआई, चार फसल काटना। विकल्प है ए एक दो चार तीन, बी एक दो तीन चार, सी एक तीन दो तीन, डी दो तीन एक चार। उत्तर है सी एक तीन दो चार, यानी जोतना, बुआई, निराई, फसल काटना। प्रश्न तिरसठ, निम्नलिखित शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश के क्रमानुसार क्रम में लिखें। One voyage, two voice, C vocation, four volume. Options are A two four three one, B three two four one, C two three four one और D three four two one. Answer is B three two four one. Vocation, voice, volume, voyage. प्रश्न चौसठ, अक्षरों का कौन सा समूह खाली स्थानों पर क्रमवार रखने से दी गई अक्षर श्रृंखला को पूरा करेगा? A dash B A B dash A B dash A B B. विकल्प है A B B A, B B A A, C A A A, D B B B. उत्तर है D B B B. A B B A B B A B B A B B. प्रश्न पैंसठ, दिए गए समूहों में से उस समूह को ज्ञात कीजिए जो दिए गए समूह के समान है।
कोष्ठक में दिया है ग्यारह, अठारह, पच्चीस। विकल्प है ए, नौ, चौदह, चौबीस, बी, चार, बारह, सोलह, सी, उन्नीस, छब्बीस, तैतीस या डी, अठारह, अट्ठाईस, तैतीस। उत्तर है सी, उन्नीस, छब्बीस, तैतीस। व्याख्या, दो क्रमागत संख्याओं के बीच अंतर सात है। निर्देश प्रश्न छियासठ से अड़सठ के लिए इन प्रश्नों में एक अनुक्रम दिया है जिसमें एक पद लुप्त है। दिए गए विकल्पों में से वो सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। प्रश्न छियासठ F L A comma G M B comma H N C comma I O D comma question mark. Options are A O T K B N S D C J P E D T O E. उत्तर है सी जे पी ई। प्रत्येक अक्षर प्लस वन चरण सरकता है। प्रश्न सड़सठ, एक सौ पैंतीस कॉमा दो सौ छब्बीस कॉमा तीन सौ तिरपन कॉमा क्वेश्चन मार्क कॉमा सात सौ उनचालीस। विकल्प हैं ए सात सौ बाईस, बी पाँच सौ बाईस, सी छह सौ बाईस या डी छह सौ बत्तीस। उत्तर है बी पाँच सौ बाईस। प्रश्न अड़सठ, चार कॉमा सात कॉमा तेरह कॉमा बाईस कॉमा चौंतीस कॉमा क्वेश्चन मार्क। विकल्प है ए पैंतालीस, बी सैंतालीस, सी बावन, डी उनचास। उत्तर है डी उनचास। क्रम है plus three, plus six, plus nine, plus twelve, plus fifteen, thirty four plus fifteen is forty nine. प्रश्न उनहत्तर, यदि बीत गए परसों को रविवार था तो आने वाले परसों को कल से अगले दिन कौन सा होगा? विकल्प है ए मंगलवार, बी बुधवार, सी बृहस्पतिवार, डी शुक्रवार। उत्तर है सी बृहस्पतिवार। बीता हुआ परसों यानी रविवार, आज मंगलवार, आने वाला परसों बृहस्पतिवार। प्रश्न सत्तर, यदि A is equal to one, A I R is equal to twenty eight तो R I B is equal to question mark. विकल्प है ए छब्बीस, बी अट्ठाईस, सी उनतीस, डी पैंतीस। उत्तर है सी उनतीस। R I B eighteen plus nine plus two gives twenty nine. प्रश्न इकहत्तर, निम्नलिखित अंग्रेजी अक्षरों के अनुक्रम में कितने ए बी सी इस प्रकार उपस्थित हैं कि बी बीच में हो और ए तथा सी उसके किसी भी ओर हो? पहली पंक्ति में Q B C A J L C B A I D, दूसरी में A E C H K A M B C N O, तीसरी A B C P K D C R B C H.
चौथी पंक्ति में A Q G A B C F E B C T U. विकल्प है ए दो, बी छः, सी चार, डी तीन। उत्तर है ए दो। पृष्ठ सौ, प्रश्न बहत्तर। यदि किसी कूट भाषा में साइकोलॉजी को nine eight three four two one five one seven three लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में सोशियोलॉजी को eight one two zero one five one seven three लिखा जाता है। तो उसी कूट भाषा में फिलॉसफी को कैसे लिखा जाएगा? विकल्प है A nine one zero five two eight two nine one three, B nine two zero five one eight two nine two three, C nine two zero six one eight one nine two three, D nine two zero five one eight one nine two three. उत्तर है D nine two zero five one eight one nine two three. प्रश्न तिहत्तर, प्रकाश पिनाकिन से ऊँचा कूदता है, किंतु इतना नहीं जितना केतन कूदता है। रोहन प्रवण से नीचा कूदता है, किंतु केतन से नीचा नहीं। सबसे नीचा कौन कूदता है? विकल्प है A Pranav, B Pinakin, C Ketan या डी रोहन। उत्तर है बी पिनाकिन। प्रश्न चौहत्तर, लीला और उसकी दादी माँ की आयु में साठ वर्ष का अंतर है। दस वर्ष के बाद यदि उनकी आयु का योगफल सौ वर्ष होगा तो उनकी वर्तमान आयु क्या है? विकल्प है ए पच्चीस पिचासी, बी बीस अस्सी, सी दस सत्तर, डी पंद्रह पिचहत्तर। उत्तर है सी दस सत्तर। वर्तमान में उनकी आयुओं का योग है अस्सी वर्ष। प्रश्न पिचहत्तर, लड़कियों की एक पंक्ति के दोनों छोर से सारिका का स्थान उन्नीसवां है। उस पंक्ति में कुल कितनी लड़कियाँ हैं? विकल्प है ए उन्नीस, बी अड़तीस, सी उनचालीस, डी सैंतीस। उत्तर है डी सैंतीस। प्रश्न छिहत्तर, मोहन सोना का पति है, सोना शिल्पा की बुआ है, अंकित सोना का भाई है। अंकित मोहन से किस प्रकार संबंधित है? विकल्प है ए साला, बी फूफा, सी भाई या डी फुफेरा भाई। उत्तर है ए साला। प्रश्न सतहत्तर, दिए हुए विकल्पों में से वो शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। ट्रांसलेशन। विकल्प है A ration, B transit, C transmit, D nation. उत्तर है सी ट्रांसमिट। दिए गए शब्द में एम नहीं है। प्रश्न अठहत्तर, यदि एथिक्स को S E C T I H लिखा जाता है तो affection A F E C T I O N को किस प्रकार लिखा जा सकता है? विकल्प है A N A O F I T C E B N A O F E T I C C N A O F I C T E और D N A O F I E T C. उत्तर है D N A O F I E T C. प्रश्न उनासी, नीचे पहली पंक्ति में कुछ अक्षर दिए गए हैं और उनके नीचे दूसरी पंक्ति में अंक दिए गए हैं। अंक और अक्षर एक दूसरे के कूट हैं। दिए गए अक्षर समूह का सही संख्या कूट चुनिए। ए नौ, एफ़ तीन, ई आठ, एच चार, आई शून्य, के पाँच, ओ एक, एम छ, यू दो, आर सात। M A E I O U. विकल्प है ए छः नौ आठ दो शून्य एक, बी छः नौ आठ एक शून्य दो, सी छः नौ आठ शून्य एक दो, डी छः नौ आठ दो एक शून्य। उत्तर है सी छः नौ आठ शून्य एक दो। प्रश्न अस्सी। दिए हुए विकल्पों में से वो शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके बनाया जा सकता हो। ऑनस्लॉट। विकल्प है A strong, B house, C ghost, D enough. उत्तर है सी घोस्ट। प्रश्न इक्यासी। निर्देश प्रश्न इक्यासी बयासी के लिए दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। प्रश्न इक्यासी। कॉलम में दिए गए हैं, तीन कॉलम हैं। पहला कॉलम में चार तीन चार अड़तालीस, दूसरे में पाँच क्वेश्चन मार्क दस दो सौ, तीसरे में आठ दो चार चौसठ। विकल्प है ए चार, बी एक सौ पिचासी, सी चालीस या डी बीस। उत्तर है ए चालीस। अंतिम पंक्ति की संख्या उसके ऊपर की अन्य तीन संख्याओं का गुणनफल है। प्रश्न बयासी। इसी तरह पहले कॉलम में सात नौ बारह, दूसरे में छप्पन तिरसठ क्वेश्चन मार्क, तीसरे में आठ सात पाँच। विकल्प है ए एक सौ उन्नीस, बी सत्रह, डी पच्चीस या डी साठ। उत्तर है डी साठ। प्रत्येक पंक्ति में बीच की संख्या अन्य दो संख्याओं का गुणनफल है। निर्देश प्रश्न तिरासी चौरासी के लिए इन प्रश्नों में कुछ समीकरणों को एक विशेष प्रणाली के आधार पर हल किया गया है। इसी आधार पर अनुत्तरित समीकरण का सही उत्तर ज्ञात कीजिए। प्रश्न तिरासी, यदि 6241 बराबर नौ और 3732 बराबर 20 तो 4523 बराबर। विकल्प है ए इक्कीस, बी छब्बीस, सी सोलह या डी तेईस। उत्तर है ए इक्कीस। सिक्स Two minus four plus one gives nine. Three into seven minus three plus two gives twenty. Four into five minus two plus three gives twenty one. प्रश्न चौरासी, two into seven into five is equals to five hundred twenty seven. One into four into nine is equals to nine hundred fourteen. Six into three into eight is equals to, options are A eight thirty six, B six eighty three, C eight sixty three और डी सिक्स थर्टी एट। उत्तर है सी एट सिक्सटी थ्री। प्रश्न पिचासी, ए दस मीटर पूर्व की ओर चलता है और फिर दस मीटर अपने दाईं ओर जाता है। फिर हर बार अपने बाईं ओर मुड़कर वो क्रमशः पाँच, पंद्रह और पंद्रह मीटर चलता है। अब वो अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? विकल्प है ए बीस मीटर, बी पाँच मीटर, सी दस मीटर और डी पंद्रह मीटर। उत्तर है बी पाँच मीटर। प्रश्न छियासी, दिए गए समीकरण को संतुलित करने तथा स्टार चिन्हों के प्रतिस्थापन के लिए गणितीय चिन्हों का सही क्रम समूह चुनिए। Six star five star eight star four star thirty two. विकल्प है A minus plus into into, B plus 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 is equals to, C divide plus into plus और D into plus divide is equals to. Six into five plus eight divide by four is equals to thirty two. प्रश्न सतासी, यदि प्लस का अर्थ भाग, माइनस का अर्थ है गुणा, गुणा का अर्थ है घटाना और डिवाइड का अर्थ है जोड़ना, तो bracket start 280 plus 10 into 20 bracket close minus 8 divide by 6 is equals to question mark. Options are A 392, B 58, C 70 और D 112. Answer is C 70. Bracket start 280 plus 10 into 20 bracket close minus 8 divide by 6 is equals to question mark. उपयुक्त चिन्ह रखने पर question mark is equals to bracket start 280 divide by 10 minus 20 bracket close into 8 plus 6 is equals to 64 plus 6 is equals to 70. प्रश्न अठासी, सीमा ने प्रातः सवेरे सूर्य की ओर सड़क पर चलना प्रारंभ किया। कुछ समय पश्चात वो अपनी बाईं ओर मुड़ी, फिर कुछ समय पश्चात वो अपनी दाईं ओर मुड़ी। कुछ दूरी चलने के पश्चात वो फिर अपनी दाईं ओर मुड़ी और चलने लगी। इस समय वो किस दिशा की ओर चल रही थी? विकल्प है ए दक्षिण, बी उत्तर पश्चिम, सी उत्तर पूर्व और डी पूर्व। उत्तर है ए दक्षिण।
निर्देश प्रश्न नवासी नब्बे के लिए। दो कथनों के आगे दो निष्कर्ष पहला और दूसरा दिए गए हैं। आपको कथनों को सत्य मानकर विचार करना है, चाहे वे सामान्यतः ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होते हों। आपको निर्णय करना है कि दिए गए निष्कर्षों में से कौन सा, यदि कोई हो, निश्चित रूप से दिए गए कथनों के आधार पर निकाला जा सकता है। अपना उत्तर निर्दिष्ट करें। प्रश्न नवासी, कथन, ये दुनिया न तो अच्छी है न ही बुरी। प्रत्येक व्यक्ति के अपने लिए दुनिया स्वयं निर्मित करता है। निष्कर्ष पहला, कुछ लोग इस दुनिया को नितांत अच्छा मानते हैं। दूसरा, कुछ लोग इस दुनिया को नितांत बुरा मानते हैं। विकल्प है ए, न तो निष्कर्ष पहला और न ही दूसरा निकलता है। बी, केवल निष्कर्ष पहला निकलता है। सी, केवल निष्कर्ष दूसरा निकलता है। या डी, निष्कर्ष पहला और दूसरा दोनों निकलते हैं। उत्तर है डी, निष्कर्ष पहला और दूसरा दोनों निकलते हैं। प्रश्न नब्बे। कथन, सभी ट्रामें प्रामे हैं। कोई प्राम सवारी नहीं ले जा सकती। निष्कर्ष, पहला, कोई ट्राम सवारी नहीं ले जा सकती। दूसरा, कुछ ट्रामें सवारी नहीं ले जा सकती। विकल्प है ए, न तो निष्कर्ष पहला और न ही निष्कर्ष दूसरा निकलता है। बी, केवल निष्कर्ष पहला निकलता है। सी, केवल निष्कर्ष दूसरा निकलता है। या डी, निष्कर्ष पहला और दूसरा दोनों निकलते हैं। उत्तर है ए, न तो निष्कर्ष पहला और न ही निष्कर्ष दूसरा निकलता है। प्रश्न इक्यानवे, एक कक्षा में 120 विद्यार्थी हैं। 25 प्रतिशत विद्यार्थी वॉलीबॉल खेलते हैं। शेष विद्यार्थियों में से 40 प्रतिशत क्रिकेट खेलते हैं। शेष विद्यार्थियों में से 50 प्रतिशत फुटबॉल खेलते हैं। कक्षा में कितने विद्यार्थी कोई खेल नहीं खेलते? विकल्प है ए बत्तीस, बी उनतीस, सी तीस या डी सत्ताईस। उत्तर है ए बत्तीस। वॉलीबॉल खेलने वाले विद्यार्थी 25 percent of 120 is equal to thirty. Cricket खेलने वाले विद्यार्थी 40 percent of 90 is equal to 36। Football खेलने वाले विद्यार्थी 50 percent of 64 is equal to 32। कोई भी खेल नहीं खेलने वाले विद्यार्थी 32। प्रश्न बानवे। पाँच लड़कियाँ ई एफ़ जी एच और आई एक पंक्ति में खड़ी हैं। एच जी के दाईं ओर है, आई जी के बाईं ओर है, किंतु एफ़ के दाईं ओर एच के ई के बाईं ओर है। दाएँ छोर पर कौन खड़ी है? विकल्प है A E B F C G D H. उत्तर है बी एफ़। पृष्ठ 101। प्रश्न तिरानवे से प्रश्न 100 तक आकृतियों वाले प्रश्न हैं। कृपया इनके लिए आप अपने साथी की मदद लें।
प्रश्न 101 one upon one plus cot square alpha plus one upon one plus tan square alpha का मान किसके बराबर है? विकल्प है ए दो, बी एक, सी एक बटा चार, डी एक बटा दो। उत्तर है बी एक। One upon one plus cot square alpha plus one upon one plus tan square alpha is equals to sine square alpha upon sine square alpha plus cos square alpha plus cos square alpha upon cos square alpha plus sine square alpha is equals to sine square alpha plus cos square alpha is equals to 1. प्रश्न 102 एच एकक ऊंचाई वाले एक भवन के शिखर और तली के अवनमन के कोण एच एकक ऊंचाई के एक स्तंभ के शिखर से पूरक हैं। यदि भवन और स्तंभ के बीच दूरी एच एकक है तो ये सदैव सत्य होता है कि A h plus a upon h minus a is equals to h upon small h. B h upon a is equals to small a upon capital H minus small h. C h plus a upon h is equals to small h upon a small minus capital H. D capital H upon small a is equals to small a upon capital H minus small h. उत्तर है D capital H upon A is equals to A upon capital H minus small h. Tan alpha is equals to capital H minus H upon small a. Tan within bracket 90 degree minus alpha bracket close is equals to capital H upon small a. Cot alpha is equals to capital H upon small a. Capital H minus small h upon a is equals to A upon capital H or capital H upon small a is equals to small a upon capital H minus small h. प्रश्न 103 यदि sec theta plus tan theta upon sec theta minus tan theta is equals to 2 plus square root three upon two minus square root three है तो वृत्तीय माप में थीटा का मान होगा। विकल्प है A pi upon six, B pi upon four, C pi upon twelve और डी पाई अपॉन थ्री। उत्तर है डी पाई अपॉन थ्री। प्रश्न 104 यदि cos 43 degree is equals to x upon square root x square plus y square है तो tan 47 डिग्री का मान है। विकल्प है A x upon square root x square minus y square, B y upon square root x square plus y square, C y upon x, D x upon y. उत्तर है डी एक्स अपॉन वाई।
प्रश्न 105 9 मीटर लंबी 6 मीटर ऊंची और 20 सेंटीमीटर मोटी एक दीवार 30 centimetre into fifteen centimetre into ten centimetre विमाओं की ईंटों का प्रयोग करके बनाई जानी है। कितनी ईंटें अपेक्षित होंगी? विकल्प है ए 2400, बी 2800, सी 3600 या डी 3200। उत्तर है ए 2400। वांछित ईंटें 900 into six hundred into twenty upon 30 into fifteen into ten is equal to 2400। प्रश्न 106 एक गोलक का व्यास 6 सेंटीमीटर है। उसे पिघलाकर 0.1 सेंटीमीटर व्यास की एक तार में ढाला गया। तार की लंबाई ज्ञात कीजिए। विकल्प है ए 420 मीटर, बी 240 मीटर, सी 144 मीटर, डी 200 मीटर। उत्तर है सी 144 मीटर। धातु का iron four upon three pi three cube. माना तार की लंबाई है L centimetre. Four upon three pi into twenty seven is equal to pi into one upon twenty into one upon twenty into L. L is equal to four upon three into twenty seven into four hundred is equal to fourteen thousand four hundred centimetre is equal to one hundred forty four metre. प्रश्न 107 यदि sec theta minus cos theta is equal to three upon two, theta एक धन न्यून कोण है तो सेक थीटा किसके बराबर है? विकल्प है ए दो, B minus one upon two, C zero, D one upon two. Answer is A two. Sec theta minus cos theta is equal to three upon two. Sec theta minus one upon sec theta is equal to three upon two. Two bracket start sec square theta minus 1 bracket close is equals to 3 sec theta. 2 sec square theta minus 2 minus 3 sec theta is equals to 0. Sec theta is equals to 3 plus minus square root 9 plus 16 upon 4 is equals to 3 plus minus 5 upon 4 is equals to 2 as theta is a positive acute angle. प्रश्न 108 आयतन 48 स्क्वायर रूट थ्री सीसी वाले एक पिरामिड का आधार एक समबाहु त्रिभुज है। यदि पिरामिड की ऊंचाई 4 सेंटीमीटर है तो आधार में समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा है। विकल्प है ए 12 सेंटीमीटर, बी 3 सेंटीमीटर, सी 4 सेंटीमीटर या डी 6 सेंटीमीटर। उत्तर है डी 6 सेंटीमीटर। यदि पिरामिड के आधार की एक भुजा ए है, 48 square root 3 is equals to 1 upon 3 into 4 into square root 3 a square. A square is equals to 36, a is equals to 6 centimeter.
पृष्ठ 102, प्रश्न 109 एक त्रिभुज ABC में AB is equal to three centimetre, BC is equal to four centimetre और angle ABC is equal to 90 degree है। त्रिभुज को पहले भुजा AB के गिर्द घुमाया गया है और फिर भुजा BC के गिर्द। इस प्रकार बने पहलू शंकु का आयतन दूसरे शंकु के आयतन से x परसेंट अधिक है, तो x किसके बराबर है? विकल्प है A thirty three one upon two, B twenty five, C thirty three one upon three, D twenty. Answer is C thirty three one upon three. A B is equal to three centimetre, B C is equal to four centimetre, A C is equal to square root nine plus sixteen is equal to five centimetre. जब ए बी के गिर्द घुमाया जाता है, आयतन is equal to one upon three pi r square h is equal to one upon three pi into sixteen into three is equal to sixteen pi. जब बी सी के गिर्द घुमाया जाता है, आयतन is equal to one upon three pi into nine into four is equal to twelve pi. वांछित प्रतिशत sixteen pi minus twelve pi upon twelve pi into hundred is equal to thirty three one upon three percent. प्रश्न 110 एक समकोण त्रिभुज का आधार पाँच एकक है और कर्ण तेरह एकक है, तो क्षेत्रफल है। विकल्प है ए साठ वर्ग एकक, बी पंद्रह वर्ग एकक, सी तीस वर्ग एकक या डी बारह वर्ग एकक। उत्तर है सी तीस वर्ग एकक। त्रिभुज की ऊंचाई is equal to square root thirteen square minus five square is equal to twelve unit. क्षेत्रफल one upon two into five into twelve is equal to thirty square units. प्रश्न 111 यदि त्रिभुज PQR में PQ is equal to three centimetre, QR is equal to five centimetre और PR is equal to four centimetre, तो त्रिभुज के कोण परिमाण के अवरोही क्रम में है। A angle Q is greater than angle R is greater than angle P. B angle P is greater than angle Q is greater than angle R. C angle Q is greater than angle P is greater than angle R. D angle P is greater than angle R is greater than angle Q. उत्तर है B P is greater than angle Q is greater than angle R. प्रश्न 112 x plus y is equal to four और three x plus three y is equal to six के आलेख प्रतिच्छेद करते हैं। ए प्रतिच्छेद नहीं करते, बी बिंदु दो दो पर, सी बिंदु एक तीन पर या डी बिंदु तीन एक पर। उत्तर है ए प्रतिच्छेद नहीं करते।
प्रश्न 113 यदि yz is to zx, xy is equals to 1 is to 2 is to 3, x comma y comma z not equals to 0, तो x upon yz divide by y upon zx है। विकल्प हैं ए चार, बी एक बटा चार, सी एक बटा दो, डी तीन बटा दो। उत्तर है ए चार। X upon yz plus y upon zx is equals to x upon yz into zx upon y is equals to x square upon y square. किंतु yz upon zx is equals to 1 upon 2 और y upon x is equals to 1 upon 2 और x upon y is equals to 2. अतः x square upon y square is equals to 2 square is equals to 4. प्रश्न 114 यदि x minus one upon x is equals to two है तो x to the power four plus one upon x to the power four का मान है। विकल्प है ए चौंतीस, बी चार, सी आठ या डी बारह। उत्तर है ए चौंतीस। X minus one upon x is equals to two. X square plus one upon x square minus two is equals to four. X square plus 1 upon x square is equals to 6. X to the power 4 plus 1 upon x to the power 4 plus 2 is equals to 36. X to the power 4 plus 1 upon x to the power 4 is equals to 36 minus 2 is equals to 34. प्रश्न 115 यदि x is equals to 1 upon 1 plus square root 2 है तो x square plus two x plus three का मान है A one, B three, C zero और D four. Answer is D four. X is equals to 1 upon a 1 plus square root 2 is equals to 1 minus square root 2 upon 1 minus 2 is equals to square root 2 minus 1. X square plus 2x plus 3 is equals to square root 2 minus 1 whole square plus 2 bracket start square root 2 minus 1 bracket close plus 3 is equals to 2 plus 1 minus 2 square root 2 plus 2 square root 2 minus 2 plus 3 is equals to 4. प्रश्न 116 यदि a plus b plus c is equals to 4 है तो a cube plus b cube plus c cube minus twelve c square plus four eight c minus sixty four का मान है। विकल्प है A A B C plus twelve A B, B three A B C, C three A B C minus twelve A B और D three A B C plus twelve A B. उत्तर है C three A B C minus twelve A B.
व्याख्या, A plus B plus C is equal to four, A plus B plus C minus four is equal to zero. माना A is equal to X, B is equal to Y, bracket start, C minus four bracket close is equal to Z. तब x plus y plus z is equal to zero. X cube plus y cube plus z cube is equal to three x y z. A cube plus b cube plus three minus four whole cube is equal to three a b within bracket c minus four और a cube plus b cube plus c cube minus twelve c within bracket c minus four minus sixty four is equal to three a b c minus twelve a b और a cube plus b cube plus c cube minus twelve c square plus forty eight minus sixty four is equal to three a b c minus twelve a b. प्रश्न 117 0.2 मीटर कोरों वाले ठोस घनों की अधिकतम संख्या जिसे 1m into one m into two m आंतरिक विमाओं वाले डिब्बे में बंद किया जा सकता है। विकल्प है ए 250, बी 10, सी 25, डी 50। उत्तर है ए 250। प्रश्न 118 एक तार की लंबाई छियासठ मीटर है तो इस तार से बनाए जा सकने वाले एक दशमलव बत्तीस सेंटीमीटर परिधि के वृत्तों की संख्या है। विकल्प है ए पाँच हजार, बी पचास, सी सौ, डी एक हजार। उत्तर है ए पाँच हजार। वृत्तों की संख्या 66 six into hundred upon one point three two is equal to five thousand. प्रश्न 119 मान लें कि ओ एक ट्रायंगल एबीसी का अंतः केंद्र है और वृत्त BC, CA तथा AB भुजाओं का क्रमशः P, Q, R बिंदुओं पर स्पर्श करता है। यदि angle A is equal to sixty degree है तो एंगल QPR का परिमाण है। विकल्प है A 100 degree, B 60 degree, C 90 degree, D 120 degree. उत्तर है बी 60 डिग्री। प्रश्न 120 एक समद्विबाहु त्रिभुज एबीसी में AB is equal to AC, AB व्यास के साथ खींचा गया एक वृत्त BC को D पर प्रतिच्छेदित करता है। यदि BD 3 सेंटीमीटर है तो CD की लंबाई है। विकल्प है A 6 centimetre, B 1.5 centimetre, C 5 centimetre और D 3 सेंटीमीटर। उत्तर है D 3 सेंटीमीटर।
प्रश्न 121 12 सेंटीमीटर लंबी एक ऊर्ध्वाधर छड़ी भूमि पर 8 सेंटीमीटर लंबी छाया डालती है। उसी समय एक मीनार भूमि पर 40 सेंटीमीटर लंबी छाया डालती है। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। विकल्प है ए 50 सेंटीमीटर, बी 40 सेंटीमीटर, सी 80 सेंटीमीटर या डी 60 सेंटीमीटर। उत्तर है डी 60 सेंटीमीटर। प्रश्न 122 यदि O एक समकोण त्रिभुज ABC का जो B पर समकोण है, परिकेंद्र है तो बिंदु O की स्थिति है। विकल्प है ए BC के ऊपर, बी CA का मध्य बिंदु, सी त्रिभुज ABC के भीतर या डी त्रिभुज ABC के बाहर। उत्तर है बी CA का मध्य बिंदु। प्रश्न 123 एक आदमी ने दो मेजें बेची, प्रत्येक 720 रुपए में। एक पर उसे 20 प्रतिशत लाभ हुआ और दूसरी पर 20 प्रतिशत हानि। इस सौदे में उसका कुल लाभ या हानि ज्ञात करें। विकल्प है ए पचास रुपए की हानि, बी न लाभ न हानि, सी साठ रुपए की हानि, डी साठ रुपए का लाभ। उत्तर है सी साठ रुपए की हानि। दो मेजों का विक्रय मूल्य 720 plus 720 is equal to 1440 rupees. दो मेजों का क्रय मूल्य 100 upon eighty into seven hundred twenty plus 100 upon 120 into seven hundred twenty is equal to 900 plus 600 is equal to 1500 rupees. साठ रुपए की हानि। प्रश्न 124 एक हजार रुपए की राशि पर 10 प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच चार वर्ष के बाद अंतर है। विकल्प है A 64.10, B 31, C 32.10, D 40.40। उत्तर है ए 64.10। चक्रवृद्धि ब्याज 1000 1 plus ten upon four whole four minus one thousand is equals to 1000 into 1.1 whole 4 minus 1000 is equals to 1464.1 minus 1000 is equals to 464.1 rupees. साधारण ब्याज is equals to 1000 into 10 into 4 upon 100 is equals to 400 rupees. वांछित अंतर 464.1 minus 400 is equals to 64.10 rupees.
प्रश्न 125 पंद्रह संख्याओं का औसत सात है। यदि पहली आठ संख्याओं का औसत छह दशमलव पाँच है और अंतिम आठ संख्याओं का औसत आठ दशमलव पाँच है तो मध्य संख्या है। विकल्प है ए पंद्रह, बी दस, सी तेईस, डी तेरह। उत्तर है बी दस। बीच की संख्या eight into six point five plus eight into six point five minus fifteen into seven. Fifty two plus sixty eight minus one hundred five is equal to fifteen. प्रश्न एक सौ छब्बीस, यदि square root 15,625 is equal to 125 है तो square root 156.25 plus square root 1.5625 minus square root 0.015625 ज्ञात कीजिए। विकल्प है ए 2.375, बी 13.625, सी 13.6 और डी 12.5। उत्तर है B 13.625। Square root 156.25 plus square root 1.5625 minus square root 0.015625 is equals to 12.5 plus 1.25 minus 0.125 is equals to 13.625. प्रश्न 127 तीन संख्याओं का योगफल 121 है। दूसरी का तीसरी से अनुपात 9 6 है और पहली का तीसरी से एक चार है। दूसरी संख्या है, विकल्प है ए छियासठ, बी साठ, सी बासठ, डी चौसठ। उत्तर है ए छियासठ। माना दूसरी संख्या है नाइन एक्स, तीसरी संख्या सिक्स एक्स, पहली संख्या six x upon four is equal to three upon two x. Nine x plus six x plus three upon two x is equal to one hundred twenty one. Thirty three x upon two is equal to one hundred twenty one. X is equal to twenty two upon three. दूसरी संख्या twenty two upon three into nine is equal to sixty six. प्रश्न 128 दो संख्याएँ तीन पाँच के अनुपात में है और उनका लघुत्तम समापवर्त्य पिचहत्तर है। उनका महत्तम समापवर्तक क्या है? विकल्प है ए पंद्रह, बी तीन, सी पाँच, डी दस। उत्तर है सी पाँच। प्रश्न एक सौ उनतीस। ए का वेतन बी के वेतन से तीस प्रतिशत अधिक है। ए के वेतन के संदर्भ में बी के वेतन की प्रतिशत कमी है। ए पच्चीस प्रतिशत, बी तीस प्रतिशत, सी तेईस एक बटा तेरह प्रतिशत या डी बीस प्रतिशत। उत्तर है सी तेईस एक बटा तेरह प्रतिशत। माना बी का वेतन है सौ रुपए, ए का वेतन एक सौ तीस रुपए, वांछित प्रतिशत thirty upon one thirty into hundred is equal to twenty three eleven upon thirteen percent.
प्रश्न 130 आठ आदमी एक काम को 40 दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि उनके साथ दो आदमी और मिल जाएँ, तो काम कितने दिन में पूरा हो जाएगा? विकल्प हैं ए 25 दिन, बी 30 दिन, सी 32 दिन या डी 36 दिन। उत्तर है सी 32 दिन। वांछित दिनों की संख्या 8 into forty upon ten is equal to thirty two. प्रश्न 131 36 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से कार चला रहा ड्राइवर अपने से 40 मीटर आगे एक बस देखता है। 20 सेकंड के बाद बस 60 मीटर पीछे रह जाती है। बस की गति है ए 18 किलोमीटर प्रति घंटा, बी 36 किलोमीटर प्रति घंटा, सी 20 मीटर प्रति सेकंड या डी बहत्तर मीटर प्रति सेकंड। उत्तर है ए 18 किलोमीटर प्रति घंटा। माना बस की गति है x kilometre प्रति घंटा। सापेक्ष गति 36 माइनस एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। 20 सेकंड में तय दूरी 40 plus sixty is equal to hundred metre. 100 is equal to within bracket 36 minus x upon 3600 into 1000 into 20. 18 is equals to 36 minus x is equals to 18 kilometre per hour. पृष्ठ 103 प्रश्न 132 चाय का एक उत्पादक चाय के दो बगीचों से दो प्रकार की चाय को पाँच तीन के अनुपात में मिलाता है। एक की लागत 240 रुपए प्रति किलोग्राम है और दूसरी की 300 रुपए प्रति किलोग्राम है। यदि वो मिश्रित चाय को 315 रुपए प्रति किलोग्राम की दर से बेचे तो उसका लाभ प्रतिशत होगा। विकल्प है ए ग्यारह एक बटा नौ, बी दस, सी बीस या डी सोलह दो बटा तीन। उत्तर है सी बीस। माना पहली किस्म की पाँच किलोग्राम मात्रा दूसरी किस्म की तीन किलोग्राम मात्रा में मिलाई जाती है। कुल लागत मूल्य five into two forty plus three into three hundred is equals to twelve hundred plus nine hundred is equals to twenty one hundred rupees. कुल विक्रय मूल्य is equals to eight into three hundred fifteen is equals to two thousand five hundred twenty rupees. लाभ two thousand five hundred twenty minus twenty one hundred upon twenty one hundred into hundred is equals to twenty percent. प्रश्न 133 ए और बी ने चार पाँच के अनुपात में पूंजियों के साथ साझेदारी की। तीन महीने के बाद ए ने अपनी पूंजी का एक बटा चार वापस ले लिया और बी ने अपनी पूंजी का एक बटा पाँच वापस ले लिया। दस महीने के अंत में लाभ सात सौ साठ रुपए था। इस लाभ में ए का हिस्सा है। विकल्प है ए 540, बी 330, सी 360 या डी 450। उत्तर है बी 330।
माना पूंजी है क्रमशः फोर एक्स और फाइव एक्स रुपीस। लाभ में भाग का अनुपात four x into three plus three x into seven is to five x into three plus four x into seven. Thirty three x is to forty three x. A का भाग thirty three upon seventy six into seven hundred sixty is equal to three hundred thirty rupees. प्रश्न एक सौ चौंतीस। एक दुकानदार मुद्रित मूल्य पर 10 प्रतिशत छूट पर एक पुस्तक बेचकर 15 प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है। लागत मूल्य और मुद्रित मूल्य का अनुपात है। विकल्प है ए अठारह तेईस, बी सोलह इक्कीस, सी अठारह इक्कीस या डी सत्रह तेईस। उत्तर है ए अठारह तेईस। माना लागत मूल्य है सौ रुपये, विक्रय मूल्य एक सौ पंद्रह रुपये, अंकित मूल्य hundred upon ninety into one hundred fifteen is equals to eleven thousand five hundred upon ninety. वांछित अनुपात hundred into ninety upon eleven thousand five hundred is equals to eighteen upon twenty three. प्रश्न एक सौ पैंतीस। एक वस्तु का विक्रय मूल्य उनचालीस रुपए है। यदि उसका लागत मूल्य संख्यात्मक रूप से उसके लाभ प्रतिशत के बराबर है तो उसका लागत मूल्य रुपए में है। ए सैंतीस, बी पच्चीस, सी तीस, डी पैंतीस। उत्तर है सी तीस। Thirty nine is equal to thirty plus thirty percent of thirty. प्रश्न एक सौ छत्तीस। किसी संख्या को पाँच कौमा नौ कौमा तेरह से विभाजित करने पर क्रमशः दो कौमा छह और दस शेष बचता है। ऐसी सबसे छोटी संख्या है। विकल्प है ए पाँच सौ बयासी, बी पाँच सौ बहत्तर, सी पाँच सौ बानवे, डी छह सौ दो। उत्तर है ए पाँच सौ बयासी। पाँच कौमा नौ और तेरह का लघुत्तम समापवर्त्य five into nine into thirteen is equals to five hundred eighty five. वांछित संख्या five hundred eighty five minus three is equals to five hundred eighty two. प्रश्न एक सौ सैंतीस। एक प्रिज्म का आधार एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी भुजा 12 सेंटीमीटर है। यदि प्रिज्म का आयतन 1080 सीसी है तो प्रिज्म का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में है। ए 1080, बी बहत्तर स्क्वायर रूट तीन, सी तीन सौ साठ स्क्वायर रूट तीन या D 432 square root three. Answer is D 432 square root three.
माना ऊंचाई है h 1080 is equals to h into square root three upon four into one upon one forty four. H is equals to 1080 upon 36 square root 3 is equals to 30 upon square root 3 is equals to 10 square root 3 centimeter. कुल पृष्ठ क्षेत्रफल 3 into twelve into ten square root three plus square root three upon two into one forty four. 360 square root three plus 72 square root three is equals to 432 square root three centimetre square. प्रश्न 138 tan 22 1 upon two degree is equals to x है तो cos 67 1 upon two degree किसके बराबर है? विकल्प है A one upon square root one plus x square, B x upon square root one plus x square, C x, D square root one plus x square. उत्तर है B x upon square root one plus x square. प्रश्न एक सौ उनचालीस, अनुक्रम चार कौमा तेरह कौमा अड़तीस डैश में चौथा पद है। विकल्प है ए एक सौ तेईस, बी अट्ठावन, सी छियानवे, डी एक सौ ग्यारह। उत्तर है डी एक सौ ग्यारह। प्रश्न एक सौ चालीस, x square plus a square is equals to y square plus b square is equals to a x plus b y is equals to one, comma तो a square plus b square का संख्यात्मक मान है ए तीन, बी शून्य, सी एक, डी दो। उत्तर है सी एक। X square plus a square is equals to one, y square plus b square is equals to one, x square plus y square plus a square plus b square is equals to two और x square plus a square plus y square plus b square is equals to two within bracket a x plus b y और x square plus a square minus two a x plus y square plus b square minus two b y is equals to zero. X minus a whole square plus y minus b whole square is equals to zero. X is equals to a, comma y is equals to b, x square plus a square is equals to 1, a square plus a square is equals to 1, a square is equals to 1 upon 2. इसी प्रकार b square is equals to 1 upon 2, a square plus b square is equals to 1 upon 2 plus 1 upon 2 is equals to 1. प्रश्न 141, एक मिनट अड़तालीस सेकंड को एक घंटे के प्रतिशत के रूप में लिखा जाता है। विकल्प है ए पाँच प्रतिशत, बी दो प्रतिशत, सी तीन प्रतिशत, डी चार प्रतिशत। उत्तर है सी तीन प्रतिशत। वांछित प्रतिशत 60 plus forty eight upon three thousand six hundred into hundred is equal to three percent. प्रश्न 142 सरल कीजिए। One plus square root two upon square root five plus square root three plus one minus square root two upon square root five minus square root three is equal to A two square root five minus three square root six, B square root five plus square root six, C two square root five plus square root six और D square root five minus square root six. उत्तर है D square root five minus square root six. One plus square root two upon square root five plus square root three plus one minus square root two upon square root five minus square root three. Square root five plus square root ten minus square root three minus square root six is equal to plus square root five minus square root ten plus square root three minus square root six upon five minus three is equal to two square root five minus two square root six upon two is equal to square root five minus square root six. प्रश्न एक सौ तैतालीस। One upon two comma three upon four comma five upon six comma seven upon eight comma nine upon ten का महत्तम समापवर्तक है। विकल्प है ए एक बटा एक सौ बीस, बी एक बटा दो, सी एक बटा दस, डी नौ बटा एक सौ बीस। उत्तर है ए एक बटा एक सौ बीस। प्रश्न एक सौ चौवालीस। तीन संख्याओं का योगफल एक सौ बत्तीस है। यदि पहली संख्या दूसरी संख्या से दोगुनी है और तीसरी संख्या पहली संख्या की एक तिहाई है तो दूसरी संख्या है। विकल्प है ए बत्तीस, बी साठ, सी अड़तालीस, डी छत्तीस। उत्तर है डी छत्तीस। माना दूसरी संख्या है एन, पहली संख्या है टू एन, तीसरी संख्या two n upon three. N plus two n plus two n upon three is equal to one thirty two. Eleven n upon three is equal to one thirty two. N is equal to thirty six. प्रश्न एक सौ पैंतालीस। Three comma four comma five comma six और आठ से विभाज्य न्यूनतम पूर्ण वर्ग संख्या है। विकल्प है ए तीन हजार छह सौ, बी नौ सौ, सी एक हजार छह सौ, डी दो हजार पाँच सौ। उत्तर है ए तीन हजार छह सौ। तीन कॉमा चार कॉमा पाँच कॉमा छह और आठ का लघुत्तम समापवर्त्य है एक सौ बीस।
प्रश्न 146 24 को दो भागों में इस प्रकार बांटा गया है कि पहले भाग का सात गुना दूसरे भाग के पाँच गुना में जोड़ने से 146 बनता है। पहला भाग है ए सत्रह, बी ग्यारह, सी तेरह, डी पंद्रह। उत्तर है सी तेरह। माना पहला भाग है n seven n plus five within bracket twenty four minus n bracket close is equal to one forty six. Seven n plus one twenty minus five n is equal to one forty six. Two n is equal to one forty six minus one twenty is equal to twenty six. N is equal to thirteen. निर्देश प्रश्न एक सौ सैंतालीस और 148 के लिए। नीचे दिया गया आयत चित्र एक परीक्षा में 50 छात्रों के अंक दर्शाता है। आरेख का अध्ययन करें और प्रश्न संख्या एक और 148 का उत्तर दें। यहाँ पर एक बार ग्राफ दर्शाया गया है, जिसमें एक्स एक्सिस पर प्राप्तांक और वाई एक्सिस पर छात्रों की संख्या दर्शाई गई है। इसमें प्राप्तांक 20, छात्रों की संख्या एक, प्राप्तांक 30 से 40, छात्रों की संख्या 4, प्राप्तांक 40 से 50, छात्रों की संख्या 2, प्राप्तांक 50 से 80, छात्रों की संख्या 8, प्राप्तांक 80 से 70, छात्रों की संख्या 10, प्राप्तांक 70 से 80, छात्रों की संख्या 12, प्राप्तांक 80 से 90, छात्रों की संख्या 5, प्राप्तांक 90 से 100, छात्रों की अंख्या संख्या 7। प्रश्न एक सौ सैंतालीस। यदि छात्रवृत्ति लेने के लिए न्यूनतम अंक 80 हैं तो ये कितने छात्रों को मिलेगी? विकल्प है ए ग्यारह, बी तेरह, सी बारह, डी दस। उत्तर है बी तेरह। प्रश्न 148 कितने छात्रों ने 40 से कम अंक प्राप्त किए? विकल्प है ए पाँच, बी दो, सी छह, डी चार। उत्तर है ए पाँच। निर्देश प्रश्न एक सौ उनचास पचास के लिए। निम्नलिखित वृत्त आरेख 360 छात्रों की एक परीक्षा का परिणाम दर्शाता है। आरेख का अध्ययन करें और प्रश्न संख्या एक सौ उनचास तथा 150 का उत्तर दें। यहाँ पर वृत्त आरेख में द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण एक सौ बासठ डिग्री, तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण 108 डिग्री, अनुत्तीर्ण 36 डिग्री, प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण चौवन डिग्री दर्शाया गया है।
प्रश्न एक सौ उनचास, अनुत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत है। विकल्प है ए पंद्रह, बी पाँच, सी बीस, डी दस। उत्तर है डी दस। अंतिम प्रश्न प्रश्न 150 द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण छात्रों की संख्या तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण छात्रों से कितनी अधिक है? विकल्प है ए चौसठ, बी चौवन, सी पचास, डी इक्यावन। उत्तर है बी चौवन। पृष्ठ 104 इस पृष्ठ पर उत्तर दिए गए हैं जिनको कि प्रश्नों के साथ पढ़ा जा चुका है। पृष्ठ 105 इस पृष्ठ पर भी उत्तर दिए गए हैं जिन्हें प्रश्नों के साथ पढ़ा जा चुका है। पृष्ठ 106 इस पृष्ठ पर उत्तर समाप्त होते हैं जिन्हें कि प्रश्नों के साथ पढ़ा जा चुका है। पृष्ठ 107।